Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूं shweta singh और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं एक मसाले की रेसिपी। इस मसाले से आप तरह तरह की सब्जियों में मसाले को स्टफ करके बहुत ही अलग रेसिपी बना सकते हैं। जैसे कि हम लोग फ्राई बनाते हैं या कुछ लोग कलौंजी भी बोलते हैं इसे। हमारे यूपी में तो कलौंजी बोला जाता है। जैसे कि हम लोग बैगन को स्टफ करके इस मसाले से, करेले को, परवल को, भिंडी को और आलू में भी इस मसाले को स्टफ करके बनाते हैं। तो कई जगहों पे इसे कलौंजी बोला जाता है, कई कई जगहों पे इसे फ्राई बोला जाता है, भरवा फ्राई। तो ये भरवा फ्राई मसाले की रेसिपी है और ये मसाला इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि अगर आप इसे बनाएंगे तो खुद आप सोचेंगे कि ये इसका जो फ्लेवर है बिल्कुल अलग आता है और ये सबको बहुत पसंद आता है। इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है और ये एक मसाले से आप बहुत ही रेसिपीज बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस मसाले को कैसे बनाना है। और अगर आपको ये मसाला अच्छा लगेगा, इसकी रेसिपी अच्छी लगेगी, तो मैं आगे इस मसाले से बनने वाली और भी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही सिंपल होती है, फटाफट बनती है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ मसालों को रखा है जिसको ऐड करके मैं बनाना है। तो यहाँ पे मैं चार चम्मच ली हूँ धनिया, और यहाँ पे है आधा चम्मच मेथी दाना, दो चम्मच जीरा है, दो चम्मच सरसों है, दो चम्मच अजवाइन है, दो चम्मच मंगरेल है, दो चम्मच सौंफ है, और यहाँ पे पांच लाल मिर्च ली हूँ मैं। तो ये सारी चीज़ों को अभी मैं एक कढ़ाई में डालूंगी। हालांकि अभी कढ़ाई को मैंने गैस पे नहीं रखा है। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ धनिया, उसके बाद मैं इसमें मेथी भी डाल दूँगी, मेथी दाना। और अब मैं इसमें सौंफ डाल दे रही हूँ और उसके बाद अजवाइन डाल दूँगी। और अब इसमें डालेंगे कलौंजी और जीरा। इतनी चीज़ों को अभी हमें डाल के रोस्ट करना है। सरसों और लाल मिर्च जो मैंने लिया था इसको लास्ट में डालेंगे। हालांकि सरसों को रोस्ट नहीं करना होगा और लाल मिर्च को भी हम लोग लास्ट में डालेंगे। तो अब मैंने कढ़ाई को गैस पे रख दिया है और मीडियम फ्लेम पे इसे हम भूनेंगे। थोड़ा सा ये भून जाए ताकि इसमें से खुशबू आने लगे। तो बस इसी तरीके से इन मसालों को हमें भूनना है। लाल मिर्च को हम बाद में डालेंगे और सरसों को भी हम एकदम लास्ट में डालेंगे। सरसों को भूनने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे धनिया मैंने चार चम्मच लिया है, बाकी चीज़ें मैंने दो दो चम्मच ली है और मेथी दाना आधा चम्मच लिया है। मसाले की जो क्वांटिटी है वो सेम ऐसी ही होनी चाहिए।
और बहुत आ, मतलब होता है ना कि थोड़ा बहुत अगर कुछ उसमें कम ज़्यादा हो जाता है तो इस मसाले का फ्लेवर अलग हो जाता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे मैं ये पाँच लाल मिर्च भी इसमें डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा इसे रोस्ट कर लेंगे ताकि लाल मिर्च भी रोस्ट हो जाए। और मसाले से खुशबू आनी शुरू हो चुकी है। धीमी आंच पे ही इसे हमें हल्का सा रोस्ट करना है। तो ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो अभी हम इसमें जब सरसों का दाना डालेंगे तो एक दो बार चला के तुरंत गैस को बंद कर देंगे। तो अब मैं यहाँ पे ये सरसों डाल दे रही हूँ। उसके बाद थोड़ा सा इसे चला के बस गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि सरसों को भूनने की ज़रूरत नहीं है और हल्का सा बस इसमें गरम करना होता है। तो यहाँ पे गैस को मैंने बंद कर दिया है और इन मसालों को एक प्लेट में निकाल ली हूँ। और जब ये मसाले ठंडा हो जाएंगे तो उसके बाद इसे हमें ग्राइंडर में डाल के इसका पाउडर बनाना है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसे रख दिया है ठंडा होने के लिए और ये ठंडा हो भी चुका है। तो अब हमें ग्राइंडर जार लेंगे, उसमें इनको डाल के और इसे पीस लेंगे। तो चलिए अब हम इसे पीस लेते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है और इसे हम पीस लेते हैं। तो अब मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कि इसे बहुत ज़्यादा पाउडर जैसा नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा पीसना है, जैसा कि आपको दिख रहा है वीडियो में। बिल्कुल ऐसे ही इसे पीस लेना है। तो अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में। ये मसाला तो हमारा तैयार हो चुका है, लेकिन अभी इसे और भी चीज़ें इसमें ऐड करके इसे बनाना है। तो यहाँ पे आप ऐसे भी करके स्टोर कर सकते हैं, जब आपको बनाना हो तो बाकी चीज़ें ऐड करिए, नहीं तो <clears throat> आप इसमें बाकी चीज़ें ऐड करके भी बना के रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पे मसाले को मैंने बाउल में निकाल लिया है और अब मैं जो इसमें जिस मिक्सर में मसाले को पीसी थी ना, उसी में बिना उसको क्लीन किए उसी में मैं इसमें डाल रही हूँ छिला हुआ लहसुन। और लहसुन को हमें दरदरा पीस लेना है, बहुत बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। तो थोड़े से लहसुन को देखिए मैंने ऐसे दरदरा पीस लिया है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये लहसुन को मैंने ऐसे पीस लिया है। तो अब हम इसको मसाले में डाल देंगे। मैं पूरा प्रॉपर मसाला आपको बना के बता रही हूँ। इस तरीके से आप बना के दो से तीन महीने तक फ्रिज में रख के स्टोर करिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो ये देखिए लहसुन को मैंने इसमें डाल दिया है, पिसा हुआ लहसुन। और अब मैं दो चम्मच डाल रही हूँ अमचूर पाउडर। और अगर आपको खट्टे से एलर्जी है तो मत डालिएगा, नहीं तो आप इसको डालिए। आधा चम्मच डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और आधा चम्मच इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जैसा आपको चाहिए। और उसके बाद मैं बहुत थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ। गरम मसाला ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं।
और इसमें नमक डालेंगे। नमक को थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि ये स्टफिंग का मसाला है तो इसमें थोड़ा नमक ज़्यादा रहेगा तभी अच्छा लगेगा। और दो से तीन चम्मच के लगभग डाल देंगे सरसों का तेल। तो बस अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें जो चीज़ें डाली गई हैं उसमें से आप अगर अमचूर पाउडर स्किप करना चाहते हैं, अगर आम के पाउडर से मतलब आम के अमचूर से या खट्टी चीज़ें से आपको एलर्जी है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप इसकी जगह पे अनार दाना जो होता है उसका पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसे मैं हाथ से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और ये मसाले को बना के आप दो से तीन महीने तक स्टोर करके रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। ज़्यादातर तो मैं इसे फ्रिज में ही स्टोर करती हूँ। अगर आप बाहर भी रखते हैं तो ये जल्दी ख़राब नहीं होता है, लेकिन अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो दो से तीन महीने तक आपका मसाला अच्छे से चलेगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये मसाला हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो इस मसाले से आप बैगन फ्राई, आलू फ्राई, करेला फ्राई, परवल, भिंडी, जो भी आप भरवा सब्जियां बनाना चाहते हैं, फ्राई वगैरह बना सकते हैं। ये मसाला हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है और इस मसाले से और भी रेसिपी बनती है। अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं वो रेसिपी भी आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.